सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में दवा के बारे में जानकारी नहीं देके एक कोर्स के बारे में आपको जानकारी दूंगा, जिसके लिए आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा डिमांड की थी कि इसके बारे में आप वीडियो बनाइए। और वह एक diploma course है जिसको करने के बाद में व्यक्ति allopathic medicine की प्रैक्टिस कर सकता है। इस कोर्स का नाम आप सभी भली भांति जानते हैं, जो कि है CMS and ED। इसे community service medical and essential drug नाम से भी जानते हैं। इसी के बारे में पूरी डिटेल हम जानेंगे कि यह कोर्स कितने सालों का होता है, क्या इसकी फ़ीस रहती है, क्या एलिजिबिलिटी होती है, क्या योग्यता होनी चाहिए, साथ ही क्या क्या सब्जेक्ट इसमें पढ़ाए जाते हैं, इसको करने के बाद कौन कौन सी दवाइयों का प्रयोग आप कर सकते हैं, किन किन बीमारियों को आप ठीक कर सकते हैं, साथ ही क्या इस कोर्स को करते समय किसी अन्य कोर्स को भी साथ में कर सकते हैं, ये और इसके अलावा भी अन्य महत्वपूर्ण बातें मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज भी कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। CMS and ED course एक प्रकार का diploma course है जिसमें एलोपैथिक दवाइयों के प्रयोग तथा बीमारियों के इलाज के बारे में सिखाया जाता है। इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद व्यक्ति एलोपैथिक दवाइयों की प्रैक्टिस कर सकता है जो WHO द्वारा अप्रूव्ड है। साथ ही माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस डिप्लोमाधारी व्यक्ति को एलोपैथिक दवाइयों के प्रयोग तथा बीमारियों के इलाज का अधिकार प्रदान किया गया है। अगर बात करें यह कोर्स कैसे किया जाता है और कितने सालों में कंप्लीट होता है, तो इस कोर्स को आप डिस्टेंस लर्निंग तथा रेगुलर दोनों तरीके से कर सकते हैं। डिस्टेंस लर्निंग में पत्राचार से कर सकते हैं, घर बैठे आपको कॉलेज जाने की आवश्यकता नहीं है, और रेगुलर में आप रेगुलर कॉलेज जाके कर सकते हैं। जब आप पत्राचार से डिस्टेंस लर्निंग से करते हैं उस समय ये आपको 18 महीने में कंप्लीट हो जाता है, और जब आप रेगुलर करते हैं तो 2 साल में कंप्लीट होता है। इसलिए इसका जो ड्यूरेशन है 18 महीने से लगाकर 2 साल तक का है, 24 महीने तक का है। अलग-अलग कॉलेजों में अलग-अलग जैसे आप कोर्स करते हैं उसके अकॉर्डिंग समय लगता है। इस कोर्स में किस किस सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है और किन किन बीमारियों का इलाज सिखाया जाता है, इसके बारे में हम वीडियो में आगे जानेंगे। पहले हम जान लेते हैं इस कोर्स को करने के लिए किस प्रकार की योग्यता होनी चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। यदि कोई व्यक्ति इस कोर्स को करना चाहता है तो वह टेन प्लस टू मतलब ट्वेल्थ पास करा हुआ हो, किसी भी सब्जेक्ट में हो तो चलेगा, लेकिन अगर साइंस में होता है उसको प्रीफरेंस दिया जाता है। और यदि आपने किसी प्रकार की डिग्री भी कर रखी है तब भी इस कोर्स को आप कर सकते हैं। और जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, जो B H M S, B E M S, B U M S, B A M S course कर रखे हैं, अल्टरनेटिव मेडिसिन का कोर्स कर रखे हैं, साइकोलॉजिस्ट है, तो उन सभी को भी यदि allopathic medicine practice करना चाहते हैं तो वो इस कोर्स को करके allopathic medicine में प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब बात करते हैं, जब आप इस कोर्स को करते हैं तो कौन से कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाते हैं। जैसा कि इसकी ड्यूरेशन 18 महीने से लगाकर 24 महीने की होती है। इसमें दो सालों में आपको लगभग 10 सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, जिसको तीन अलग अलग सेमेस्टर में डिस्टेंस लर्निंग में डिवाइड किया गया है और जो रेगुलर क्लासेस होती है उसमें फर्स्ट ईयर तथा सेकेंड ईयर में डिवाइड किया गया है। जो सब्जेक्ट है उसमें फर्स्ट ईयर में जो आपको सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं वह है anatomy, physiology, pathology, health and hygiene तथा फार्माकोलॉजी। और इसको कई जो डिस्टेंस लर्निंग वाले फर्स्ट सेमेस्टर में कंप्लीट कर देते हैं। और दूसरे ईयर में जो सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं वो है medical jurisprudence, obstetrics and gynaecologist और practice of medicine, primary health care, essential drug practice. कई बार वाइवा भी लिया जाता है और कुछ इंस्टीट्यूट में इंटर्नशिप भी करवाई जाती है। इस तरह से ये दो साल कंप्लीट करके दस सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाते हैं जो सेमेस्टर के अकॉर्डिंग और ईयर के अकॉर्डिंग होते हैं। अब जान लेते हैं इस कोर्स की क्या फीस होती है। जैसा कि ये दो तरह से कराया जाता है, डिस्टेंस लर्निंग और रेगुलर। जब आप डिस्टेंस लर्निंग में करते हैं तो कंप्लीट तीन या चार सेमेस्टर जो भी वो करवाते हैं उसमें आपको पचास से लगाकर साठ हज़ार का खर्चा आ जाता है डिस्टेंस लर्निंग में। और अगर आप रेगुलर करते हैं तो डेढ़ लाख से लगाकर दो लाख का खर्चा आता है। ये इस तरह से है। और जब भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट से ये कोर्स करने की इच्छा रखते हो, कोर्स कर रहे हो, तो उस समय उस इंस्टीट्यूट के बारे में पूरी जानकारी ले। कई ऐसे फर्जी इंस्टीट्यूट भी है जो आपसे पैसे ले लेंगे और ऑथेंटिक नहीं है। और ज़्यादा अच्छा होगा यदि आप अपने लोकल एरिया का कोई इंस्टीट्यूट हो वहाँ पे जाकर इस कोर्स को करें। और इस कोर्स से जुड़ा हुआ एक बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि क्या इस कोर्स को करते समय किसी अन्य कोर्स में भी हम भाग ले सकते हैं, क्या वो भी कर सकते हैं? तो इसका जवाब है दोस्तों, यदि आप इस कोर्स को डिस्टेंस लर्निंग से कर रहे हैं, पत्राचार से कर रहे हैं, तो इससे इसके साथ आप किसी अन्य प्रकार का कोर्स भी कर सकते हैं, लेकिन दोनों ही डिग्री को एक बार में नहीं बताना होता है। और अगर आप रेगुलर इस कोर्स को कर रहे हैं तो उसके साथ में किसी प्रकार का कोर्स नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों सबसे अच्छी इस कोर्स की जो बात है, हम अपना काम करते हुए भी इस कोर्स को कर सकते हैं जो कि डिस्टेंस लर्निंग से है। जब इस कोर्स को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद में आप प्राइमरी हेल्थ वर्कर की तरह कार्य करते हैं, ना कि आप डॉक्टर बन जाते हैं। और कुछ पर्टिकुलर मेडिसिन है जिसको आपको यूज़ करने के लिए ऑथेंटिसिटी दे दी जाती है, वह कौन सी उसे हम जान लेते हैं। जो सौ तरह की टेबलेट तथा कैप्सूल है जिसकी लिस्ट आप देख पा रहे हैं, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। हालांकि बहुत लंबी लिस्ट लिए बोलकर नहीं बता पा रहा हूँ, आप लिस्ट देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन सभी दवाइयों को आप यूज़ करके बीमारी को ठीक कर सकते हैं। कौन कौन सी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं, वह बीमारियां लगभग बीस से बाईस तरह की है, जिसका स्क्रीनशॉट भी मैं स्क्रीन पे दे रहा हूँ। यह जो स्क्रीनशॉट है इसी कोर्स की एक पर्टिकुलर किताब में से लिया गया है। इन बीमारियों के इलाज के लिए आपको दवा सिखाया जाता है किस तरह से इलाज करना है। और यहाँ पे एक विशेष बात सिखाई जाती है कि जब इस बीमारी का आप इलाज करते हो तो किस स्थिति तक इस बीमारी का आप इलाज कर पाएंगे।
एक स्थिति ऐसी होती है जब आपको इस बीमारी का इलाज नहीं करना होता है, आगे डॉक्टर को रेफर करना होता है, जिसके बारे में ऊपर लिखा हुआ है। इस तरह से दोस्तों ये कुछ पर्टिकुलर दवाइयाँ हैं और बीमारियाँ हैं, इनका इलाज आज इस कोर्स को करने के बाद में कर सकते हैं। और इसी के साथ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने C M S E D course के बारे में बता दी, जिसके बारे में आपने मुझे डिमांड की थी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।